आपको आधार कार्ड किस प्रकार से डाउनलोड करना है उसका प्रोसेस बताएंगे और इस नए आधार कार्ड के क्या बेनिफिट रहेंगे और क्या रहेगा उसके बारे में आपको बताएंगे। ये सभी को डाउनलोड करना अनिवार्य है। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे, किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन करेंगे और यहाँ पर U I D I dot G O V dot in open करेंगे और इस आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। आने के बाद आपके सामने कुछ इंटरफेस इस प्रकार से दिखाई देगा।
यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से विंडो ओपन होगी। फर्स्ट पॉपअप पर ही आपको क्लिक कर देना है, नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है और कैप्चा एंटर करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे कि हमने अपने केस में यहाँ पर कर दिया है, ओटीपी सेंड हो चुका है। अब यहाँ पर आपको ओटीपी यहाँ पर एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तब जब आपका ये वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद आपको देखिए इस प्रकार से यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे काफ़ी सारे। तो यहाँ पर आप लेंगे तो यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस प्रकार से विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इंटरफेस इस प्रकार से आता है, जो कि आप ओटीपी वेरीफाई क्लिक करेंगे और आपका आधार कार्ड जो डाउनलोड हो जाएगा। अब देखिए पासवर्ड जो बनाना है आपको कैपिटल अक्षर अपने नाम के चार अक्षर लिखने हैं और जन्मतिथि लास्ट का चार ईयर लिखना है, जो मतलब जन्मतिथि के लास्ट ईयर होता है, जैसे कि 2004, तो वो 2004 इत्यादि इस प्रकार से लिखना है। अब यहाँ पर एंटर करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे। ओपन पर क्लिक करने के बाद में देखिए आपके सामने इस प्रकार से पीडीएफ आ जाती है। अब यहाँ पर आपका नया वाला जो आधार कार्ड है वो डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पर इस पर देखिए लिखा हुआ है आधार पहचान का प्रमाण है, नागरिकता या जन्मतिथि का नहीं। तो फ्रेंड्स इसमें कहने का मतलब यह है कि ये पहचान का प्रमाण तो है परंतु नागरिकता और जन्मतिथि का प्रमाण नहीं है। इसका सत्यापन ऑनलाइन प्रमाणीकरण, क्यूआर कोड और देखिए ऑनलाइन एक्सएमएल फाइल द्वारा किया जा सकता है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप नया वाला अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और इसको प्रिंट करवा सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ये इजी मेथड लगा है और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले ही वीडियो।